नमस्कार, मैं हूँ ताजा अपडेट के साथ असुपर्मा, आप देख रहे हैं टीवी टॉंटी न्यूट, आप अपने अपने छेतरों की ताजा खबरें देखते रहे, बने रहे हमारे साथ, शुरुवात करते हैं खबरों का सिलसिला पित्रों को तरपन देने का सुनारा उश्चर पित्री पक्ष। पुरिविदी विधान से पीत्रों का सुरात करना चाहिए पित्री पक्ष का हिंदु धर्म में विश्च महत्व है पित्री पक्ष में पीत्रों का आशिरबात करने के लिए पोजन किया जाता है पित्री पक्ष के में प्रतियादर भाव प्रकट किया जाता है पित्री पक्ष कोवा को भोजन कराने की परंपरा है मानता है कि कोवे के माध्यम से भोजन पितरों तक पहुंच जाता है ऐसी भी मानता है कि पित्रिपक्ष में पितर कोवे के रूप में पृत्वी पराते हैं हिंदु धर में पित्रिपक्ष का एक विश्विश महत्व है जो आज से निवार वारे में है जो हमारे उर्वज लोग उने प्लक्ष में हम लोग किसर पक्ष को मनाते हैं तूकि फिर्वज पुर्वज हमारे द्यवचा स्वरूप हो और वो अगर संचुछ जाते हैं तो हमारा जीमन पुसमाहं दोता है उसी प्लेक्ट में एक वर्स पक्षाता इस पक्ष में क्या करना है कि हमको उनकी निमित जल्दान देना रहता है और जो विल्यम भोजन बनाते हैं उस निमित उनको अरपन करते हैं इससी जो हमारे परिवार में विध्धी, धन, विध्धी, समस्पकार की रोग्रूस का विनास होता है बिना पिच्रिक के प्रंक्युष्टी की जोटा किया कोई भी पूजा करड़ा जी है वो आपको अलिभूर्द नहीं होती है इस पक्षी है ग्रामिलों की विकर्स किस्व योग्ष समाज से विवे नितरंजन की नितिरतु में सकलो बार विरोत प्रदर्सन का जलाल पूर महावल पट्टी गावं में इस्तित दिनाले पर पूल का निर्मार तो पीड़ूडी विभाक से तो करवा दिया गया लेकिन अभी तक सलक को से नहीं जुड़ा गया जहां एक तरफ जरजर सलक से होकर ग्रामिलों को करीब दस बर्सों से गुजरना पड़ रहा है वही अथक प्रियास के बाद पूल का निर्मार तो करों वुपए की लागत से कर दिया गया लेकिन विवार के उदास भी ता कि जलते पूल का कोई अस सब्सक्राइब तुनिए यह जो तालाब है बर्सात में यहां पूरा पानी लगता है और करीब यहां गर्दन तक पानी लगता है और लोगों को आने जाने में बड़ी परिसानी होती है मार्ग बंद हो जाता है पूरी तरह बादित कोई आप लोगों ने कई बार प्रतरसन और सारी से मांग किया सासन सरसे की कुल का निर्मार हो चुका है लेकिन अभी अस्तित भी ही इसका कोई मतलब नहीं जाता तब तक पूल का बनने का कोई मतलब नहीं है उसमें समस्या है कि रोट जो है जिला परिसत से है और यह पूल जो है पीडबलुडी से है तो यह रोट पीडबलुडी हो जाए तो बहतर होगा कि इसका निर्मान अच्छ से हो जाए अब इसके लिए जहां जाना पड़ेगा कार्याले हो गेर हम लोग जाएंगे धरोजा कट कटैंगे भारी सुआने बाली हाथ इस फिर गरदन तक पानी से बुजरना पड़ेगा हाँ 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 इसके लिए लिए तव्ह जायेंगे तवसील पर जाएएगे जृद पड़ेगी तो लखना जाएए जब तक नहीं बन जाता तब तक जारी रहेगा वे संगा और आजमगर से खबर है जहां जेल में बंद रमा कांत यादो को फतेहगर जेल के लिए भेज दिया गया है एसपी अनुराग यारे ने उसके जानकारे दी है एसपी अनुराग यारे ने बताया कि जेल अधिक्षक के अपने विवेक के अनुशार प्रसाचनिक प्रकरिया के तहत उनको रहमा कांत यादो को आजमगर जेल से फतेहगर जेल के लिए भेज दिया है मामले में स्पी आनुरा के आरे ने क्या कुछ कहा है सुनिए रमकान द्यादत जो वर्तमान में आजमगड जेल में निरुद थे इनके जेल सांतरन के संबंद में एक आदेश प्राप्त हुआ था जिसके अनुपालन में पुलिस लाइन से पुलिस बलुपलब्द कराते हुए उस आदेश का अनुपालन कराया गया है और स्थांतरन पर रवाना किया गया है प्रशाषनिक प्रक्रिया जो जेल अधिक्षक है वह अपने विवेक के अनुसार जेल की विएस्था को देखते हुए समय समय पे कैदियों को प्रशाषनिक आधार पर दूसरी जेलों में ट्रांसवर करने के लिए रिक्वेस्ट करते हैं जिनको किया जाता है उसी कानपालन प्रशाषनिक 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 आपने आपको खराप शमचना शौक को खत्म करना किसी कारी में मन नहीं लगना हमेशा नेगेटिव विचार आना जो चड़ा पर जाता आना यानि नहीं आना जिसकारे से पहले रूची होती थी उसकारे से दिल्चस्पी ना होना ना मरने का ख्याला आना सुसायट से लेकर बहुत सारी मित थे लेकिन आज हम बात करें कि कुछ ऐसे तरीकों के बारे में जिससे हम शुषायट को रोख सकें अपना एक लक्ष को पुड़ा क कुमार सिंग्, डाक्टर अस्तोस चोबे मिस सुनिहास से शासने का दिकारी मितल स्तिवारी अमरदीब खरवार अभी शेक यादवात हो स्पिटल इस्टाप मरेज के पर जन्व मरीज पुपस्तित थे जिससे हम शुषायट का थे अपने अध्रक प्रजिश्रम से इस पर उक्षा में शफलता प्राप्त की उन्होंने अपने गुर्जनों माता पिता के साथ अपने बाबा डाक्टर बहादुराय को दिया ठीकवा संतुष कुमार तिवारी शुक्षामितर शंक अध्यक्ष उम्प्रकर श्यादो अनुदेश के अध्यक्ष मनिश कुमार गुपता प्रमोद मौर्य अरुन राय अजित कुमार सहित तमाम लोगों शुक्षक संग आजमगड के जलाद्यक्ष सिख्वा माओरिया वरिश उकष्पा ध्यक्ष प्रतिवास्थर ने तिर्थे बड़ी संख्या में शुक्षकाउं ने नई मतिरा मंतृर के नितिरत्तों में प्रदेश में wrap my प्रोप्ति करने के लिए अवान कह संधु आघव rondon जनपत कि शुक्षा वहनों का शंक्तन स्यधिक स्यधिक संक्य में जुटकर अपनी विचा आधिकारों के प्रतिजिस से घूने का आवान किया गया अकलेश और किशो मर की चल रहे है ट्विटर वार पर उन्होंने कहा कि पिछड़ों को किसी की फिक्र नहीं है सब आपस में लड़कर समाज कर नुक्सान कर रहे हैं लोग चाहे ट्विटर पर लड़े चाहे फिस्वुक पर या जुबान से लड़े सही लड़ने की हिमत कोई अगर अखलीश जी इस बात को कह रहे हैं तो सायद आपको मालूम होगा चार सितंबर 2013 को एक आदेश हाई कोट ने किया था अखलेश जी मुख्यमंतरी थे अमीर और गरीब के बच्चे एक साथ सरकारी स्कूल में पढ़े हैं क्या इन्होंने फालू किया 13 सितंबर 2013 को एक फैसला आया कि पिछड़ी जाती के 27 परसेंट आरक्षण में कुछे ही जातियां लाव उठा रही हैं और सेज जातियां नहीं पा रहे हैं इसको बाट करके बिभाजन करके सबको सामाजी के दायरे में लाया जाए क्या अखलेश जी ने किया आज उन 70,000 सिक्षक भरती 68,500 सिक्षक भरती के बच्चे दर दर बटक रहे है राष्टी पिछड़ा वर गायोग ने बता दिया कि यह निमित्ता हुई यह रक्षण में सरकार ने मान लिया हाई कोट ने मान लिया क्या खिलेश यादो जी कभी मुख्यमंत्री से मिलकर के इस बात को कहें कि भाई यह इसको सही करिए क्या मैवती जी मिलके इस बात को कही हुए कि क्या कोई नेता जो पिछड़े दली तापस में यह आपस में लड़कर समाज का नुक्सां कर रहे हैं क्या त्विटर पे लड़े हैं अच्यए फेस्बुक पे लड़े और चाहे जबान से लड़ें लेकिं सही लड़ाई लड़ने की हिमत नहीं कोई यूटा पा र बाद दीया, का जिब संकर भगवान से कहा कि असिर बात बर्दान मांगा तो संकर भगवान ने कहा कि जाओ तुम जिसके उपर हांत रखो जलके भसाम हो जाएगा, तो निम्कार भगवान सुर्थ संकर न को दुड़ा लिया तो जिसको हम लोग नेता बनाए जमीन से उठा करके इस उचाई तक पहुंचा है और आज मुझे तकलीफ है लेकिन सबसे बड़ी तकलीफ इस बात की है कि जिस जंडे और टोपी की धम पर विधान सबा का चुना लड़ा मुकतरन सारी के खिलाब 6,000 ओर से हारा हो बेक्ती लोकसबा का चुना ल जूता जूता जंडे और टोपीकों कचड़ रहे हैं उसी पे पान्खा के थूक रहे हैं महाराजा सुहेल दीव जी का अपमान ओम परिकास राजबर कत्री बरतास नहीं कर सकता है एक नहीं सैकडोल लोग चले जाए लेकिन महाराजा सुहेल दीव जी का समान कभी जूकने कि नतीजों में रहाने कि सरा इस्टाजमल पबलिक स्कूल की चार विद्यारतों ने निट की परिख्याउत निकर विद्याले का नाम रोशन किया जिसमें निट का यादाओ छेसो तेज सूंग रुष्दा खान छेसो की संग अनम खाने मुहम्मद उमर ने छेसो बीस अंग प पर विद्याले के संसापक शाह आलम रुष्दी जमाली परवंदक मुहम्मद नुमान पदनाचारे हुमावाशीम स्था स्योजिका रिचा मिस्टाइम स्विक्षकों ने गवर्मानी तेमें सुस्कर परती भागयों के अर्थक पर यास्विम लगन की प्रसुंशा की तथा पर विद्याव पर विकास खंड दोरा चेहने तमयलाओं को प्रसक्षिन देने के उपरांद जिल्य के सभी बलागों के परत्रविक्षित मयलाओं को कारकरम में बुलाया गया जहां उन्हें पियर जल्की सुचांच कराने के लिए कीट का वितरन किया गया इस कारकरम का अजे थाना अहरौला पुलिस को ग्राम अरुशा में मर्डर की एक सूचना प्राफ्त हुई उक सूचना पर ततकाल थाना अहरौला वासपास की पुलिस फोर्स मोगे पर पहुची गटना के संबन में जानकारी करने पर या ग्यात हुआ कि मृतक वो मारने वाला आपस में चाचा भतीजा है पूर में इनके मद्र बटवारे का विवाद रहा था आज तातकालिक तोर पे दोनों पक्षों के मद्र कुछ कहा सुनी हुई उसके पश्चात अमर जीत यादा द्वारा अपने चाचा मुन्ना यादा को तमंचे से गोली मार दी गई इससे उनकी मौके पही मृत्ति हो गई पुरिस दारा शोगो निमा नुसार पंचाइत नामों वा कोश्मार्टम है तो भीजवाया गया है प्राब तहरी पर अभियोग पंजिकित किया जा रहा है अभियुक्ती गिरफ्तारी है तो दो टीमें लगाई गई हैं शेगिए अभियुक्ती गिरफ कुल 286 प्रतिभाग की प्रतियोगिता में आजमगर जनपत का दब्दबा रहा और गोरकपुर दूसरी वैकाजीपूर प्रतियोगिता में जो टीम अपनी टीम लेकर आये थे उनका अभार्वेक करती हुए अब दूसरी लोगों ने चैन किया जिसके तहरे अच्छादर अप्छेशेट्र या सुत्री अपने जनकत का नाम रोशन करेंगी इस तोरान प्रताना चार्शंगिता प्रतिया अनल कुमार पाठक संधिना रज्चना रादेश्याम यादव अविनाश गुप्दा सही तमाम मौशुद रहे हैं प्रतिस लड़कें हैं 132 लड़कियां हैं और इन मेंसे जो है रीजनल लेवल की टीम अंडर 14 अंडर 17 और 19 का चैन किया जाना है बालक और बालिखावर्क दोनों में है तो यह कारिक्रम अग्समापन है यह यह कल इसका उद्गाटन समार हो गा था जिसमें की नाइपता सिल्दार माननी मेंक मिस्ता जी आये थे और आज इसका समापन हो रहा है तीमों का फाइनल सेलेक्शन अभी जारी है लगबग दो बुजे तक फाइनल सेलेक्शन हो तो रीजनल लेवल बालिका वर्क का जो है यहीं पर रीजनल लेवल आज़ित किया जाएगा और बालक वर्का जेनवी चंपावत उत्तराख़ में होना है थैंक यू पॉलिस ने एक कैसे अभ्यक्तु ग्रपतार किया है जो किसोरी के साथ शुरखाने करने की आरोपी है बता देकि उस साथ सुटमबर को थाना पॉय शेत्र के किसोरी ने थाना स्थानी पर स्पैथ की थी किसोरी अपनी करके बगल में गाउं के दुकान पर समाले ने गई थी इपक्षी सीवो खांप पत्र शाहे अलम निवासी दावन पारा थाना परवई जिन पता जन गुरद्वारा किसोरी के साथ शुरखाने की गई विरूत करने पर मारपीट काले गलोच हुआ थमकी दी गई के समद्ध में मुकदमा पंच कित किया गया था और आज पोलिश न पर शाथ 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 राफी देकर शमान किया गया या कुछ कहा रभी शंकरिया तो ने सुनिए यहां से इसके बारे तो इसमें हमारे सारे ज्यालियर के बच्चे थे विज्यान कि सब्सक्राइब यहां की स्कुल से और यह में दस इसके बाद इनमें से जाएंगे जब बुलाया जाएगा जिनेक प्रद्थ को होगा कारिकरण को हम लाए जाएगा इनाम भी दिया गया मेडल भी दिया गया उसा भी है इसको सिच्छक बच्चे लोग को कितना और सा मिलेगा आज बच्चों को देखके सिच्छकों को देखके यह लगा कि सरकार या भी भाग का यह पहल सफल और भविस में ऐसा होना चाहिए ताकि मुटिवेट बच्चे हो सिच्छक हो और आगे वो लगा और नहींस से काम करें अपरेल माँ से जुलाई माँ के एपी एफो नौजमा होने वहर माँ वेतन को लेकर वादा खिलाफे वस्फोर्शन के लिए आजम ग्रमंडल के शमत संबीदा करमचारियों ने अनिस्ट्ट कालिन कारिवाशकार कर मुख्यावियंदा खार या पर धारने में बैट गए हैं सब्सक्राइब के लिए मुख्यावियंदा खालाले पर आजम गर्जोन के लिए कि समस्क्राइब करने वहर मां के साथ तो आरेक तक व्यतन का वुक्ताना करने सब्सक्राइब कर विशाल धरना प्रदर्शन कर जम करने आरे बाजे की विदुद कर में मजदूरत हैं कि अधर देखिये यह अपने हक्त को लेकर धरना है बेतन को लेकर धरना है सोसर को लेकर धरना है अपने मद में कट रहे एकिया दरना है अपने निकाले जा रहा है साथी को लेकर धरना है क्योंकि गलत तरीकों से हमारे साथी को निकाला जा रहा है एक जुलाई को प्रवंद निदेशक के द्वारे एक आदेश हुआ था कि आप लोगों का बेतन जो है माह के साथ तारिक तक निर्गत कर दिया जाएगा अगर नहीं होता है तो एक्सियन महोदा का पेमेंट रोग दिया जाएगा तो यह तीसरा माह है आखिर किन किन एक्सियन anterior चाहिए हम नहीं जानते हैं क्या उसमेञी अनुबंद हुए हम नहीं जानते है लेकिन अनुबंद हुए अनुरुक फेुले किया रहा है दंग से उसमें उसमें E नहीं कट अधा रहे हैं उनका ट्रांश्परत काल प्रभाव से नहीं रोका जाता है तो हम लोग अनिश्चित कालिके करेश्कार कर नहीं होता है कि जो भी आदेश्ट प्रबंधन के द्वारा हम विभागी कर्मचारियों या बाइजनसी के माध्यम से कर रहें कर्मचारियों के द्वारा आवंटित की जा रही है या लागू की जा रही है उसको सभी लोगों के लिए लागू किया जा अभी पुर्व मेही 15-16 अगस्त को ए जब जल्द से जल्द विचार भी मर्श करिए नहीं तो संभीदा कर्मी आने वाले अगटूबर मां के लाश्ट तक अनिश्चित का लिनकार वहिस्कार पर जाने के लिए बात दियोंगे जिसका लेटर प्रवंधन के पास चेयर मायन के पास बहुत जल्द ही जाने वाला है पिजिले के सब्री तरशिल शेतर के मालोना जाद इंपर कॉलेज अंजान सोहीद के प्रधानाचार डक्टर मुम्मत सुथीन शोहीदीन को पतस जलाद विद्याले दिरक्षक द्वारा गलब तरीके से फरिक्षा पास करने के चलते हटा दिये जाने को लिएकर शनिवार को सब्सक्राइब कमिश्रा कोतवाल यादेवेंद्र पांडे और खुद पतानाचार डक्टर मुम्मत सौहीदीन ने शादरों को समझा पुजा कर मामला शांक्राया और कौक्षा में जाकर प्रथन पाटन करने को कहा पर शादरों को आप पचलाने की मांग करते रहें इस चं अधिकारियों का अधिकारियों का अधिकारियों का अधिकार्यात आडर हुआ है मेरे इंट्रेमिडियेट करिछा के संबंद में के इंट्रेमिडियेट प्रिच्छा में मेरे दोहरे आवेदन को लेकर के आरोप लगे हैं उसी के संबंद में कुछ अधिकारियों के पुछ आदेव आथे जिले लेवल के अधिकारी के के परधानाचार को हटा करके किसी और को चार्ज दिया जा और इनके मूल परवक्ता पर इनको भेज दिया जाए जब तक कि जांच पूरी नहों जाए तो संजुक शिक्षा निदेशक महुदा को आई ये शुचना नहीं थी कि जांच पूर्व जिला तटकालें जिला विद्याले लिक्षक करके वो अपर सची माधुमिक शिक्षा परिशत को भेज चुके है तो जनकाई ना होने की वज़े से कुछ लोगों ने उनको भ्रमित करके इस तरह का अधेश करा दिया था तो बच्चों को जब ये पता चला कि इनको हटाया जा रहा है तो वो सहानुभूती में या सिंपैथी में या महबबत में अब कुछ प्रोटेस्ट करने का प्रोग् जाया बचाया गया है बच्चे शांति और गेट खोल दिया गया घर जाने चाहिए घर चलिए बाकि क्लास्रूम में जाए अपनी पढ़ाई लिखाई करें अब मामला शांति हो गया है पिजिए लेकि सब्री तशेल शेत्र के मौलाजाद इंप्रकॉलेज अंजान सोहीद के प्रधानाचार डक्टर मुव्मत सूतीन शोहीदीन को पत्स जलाद विद्याले दिरक्षक द्वारा गलत तरीके से फरिक्चा पास करने के चलते हटा दिये जाने को लिएकर शनिवार को शातर शातरा हो ने विद्याले क्लेंपश में कप्षाौン का वाइश्तक करते हुए vaya पॉथन पांठरों आपकर्णाचार का प्रधानाचार को अपास लाने के पहइव्मत अपक्षा में प्रदनाचार ने और कुछ कहा शुनिये मैं डर्दनाचार मौलाना आजाद इंट्रकालेज अंजान शेही रादमबर्द बच्चे परतर्फन कर रहे थे कुछ अधिकारियों का एकात आडर हुआ है मेरे इंट्रेमिडियेट करिछा के संबंध में के इंट्रेमिडियेट परिछा में मेरे द्वहरे आवेदन को ले करके आरोप लगे हैं उसी के संबंध में कुछ अधिकारियों के कुछ आदेव थे जिले लेवल के अधिकारी के कि परधानेचार को हटा करके किसी और को चार्ज दिया जा और इनके मूल परवक्ता पर इनको भेज दिया जा जब तक कि जांच पूरी नहों जाए कि उसन्जुक शिक्षा निदेशक महुदा को यह शूचना नहीं थी कि जांच पूर्व जिला तटकालिन जिला विद्याले निरिक्षक करके वह अपर सची मादुमिक शिक्षा परिशत को भेज चुके हैं तो जनकाई ना होने की वज़े से कुछ लोगों ने उनको भ्रमित करके इस तरह का आदेश करा दिया था तो बच्चों को जब यह पता चला कि इनको हटाया जा रहा है तो वह सहानुभूती में या सिंपैथी में या महबबत में अब कुछ प्रोटेस्ट करने का प्रोग् जाया बुझाय गया है बच्चे शांती और गेट खोल दिया गया है तो जो घर जाने जाए घर चलिया है बाकी क्लास्रूम में जाए अपनी पढ़ाई लिखाई करें हमामला शांती प्रुवक्त हो गया सांत हो गया प्रिस्वाइज मालठारी आजम गड़े में नवागत प्रफेसर शुचिता स्रीमत्वा राजी कि प्रतिमा परमाल अर्पित किया चाथी सथापीत महात्मा गाधी प्रतिमा उन्होंने आवालर पड़े वालों में प्रोफेसर अकलेज चंद प्रफेसर हसीन खान प्रफेसर प्रियम चन्म यादव डर जोगतीश कुमार नितीश अभ्योक्तों को गरपतार किया है जो फर्जी नियुक्ती पत्र देकर दोखा धारिक करते थे इस मामले में हरिस्चंद्र यादव पोत्र मुसुई यादव निवासी ग्राम हैत्राबाथ रोना पार जन्रपता आजम करने अज थाने पर शिकायद की थी कि लड़की से उमेश पंचेतिया दोडान चार सोने स्वादवे के मठतरे की गई करतोरे की गई और मुकदमा प्रफिस्ट्र विड़क्ति वेंदर कुरुफ धर मिंदर को तुर राम ने और साकिन मदावड़ा थाना ने ने जो थाना रावना पार और हरिस चंद्राम पुत्र मुलसी राम को गि प्रभी यादा और करिया पोत्र मेवाला यादा जो निवासी द्यालपुर थाना करम फिर पिर जनपता आजम करके हैं जो सबस्वात तीन बजे करीब ट्रक को ड्राइबर धर्मिद्दे से राने के सुनाच लिराधम का कर लेकर चले गए तीस सम्दुने में पदमा पंद क संदीब यादा पोत्र सुरीभान और उसके दोस्त दीपेस यादाव पोत्र रमेस यादाव ने मेरी पूत्री जो सत्रा बर्स हैं उसको कहीं भगा ले गए तथा प्रोव में जान से मारने की भी धंकी दी गई है संबंद में मुकदमा पंकित्या गया और चत्रह दिकारी संदीब यादाव और दीपेस यादाव को पूलिश की रफदार कर लिया